कि जिस तरीके से चुनाव की जो घोषणा हुई थी उत्तराखंड में 70 की 70 विधानसभा सीटों पर, तो जो दिल्ली का जो रोल मॉडल है, उत्तराखंड की भौगोलिक परिस्थितियाँ बहुत विषम हैं, तो दिल्ली का रोल मॉडल उत्तराखंड में कैसे स्थापित करेंगे, शुरुआत इससे ही करते हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद कैलाश जी। और मैं आज यहाँ हल्द्वानी में यहाँ सभी साथियों को, सभी यहाँ पधारे विद्वजनों को धन्यवाद करता हूँ। एक छोटी सी रिक्वेस्ट मीडिया के साथियों से कि जो लोग काफ़ी देर से आके अपने अपना समय निकाल के यहाँ बैठे हैं, थोड़ी इंपॉर्टेंस उनको भी दे दें। आप इंपॉर्टेंट हैं, मीडिया का एक एक साथी बहुत इंपॉर्टेंट है, पर मुझे लगता है इंपॉर्टेंस उस आदमी की भी है जो आपकी पीठ के ठीक पीछे इसलिए छिप गया है क्योंकि आपके हाथ में कैमरा है। तो अगर आप अपनी पीठ पीछे खड़े उस आदमी को, आप उसकी आवाज़ है मैं जानता हूँ, पर उस आदमी को थोड़ी सी जगह, थोड़ा सा स्पेस इस तरह से सहयोग करके दे दें। मीडिया से हूँ इसलिए थोड़ा प्रोफेशनल रिश्ता रखता हूँ आप लोगों से, इसलिए हक, हक के साथ कुछ कई बार कहने का मन कर जाता है। देखो अभी अच्छा लग रहा है ना, सबको दिखाई दे रहा है और मुझे भी सब दिखाई दे रहे हैं। थैंक यू वेरी मच. और कैलाश जी आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद। आपने दिल्ली के मॉडल पर, दिल्ली के केजरीवाल मॉडल के बारे में मुझसे सवाल किया और उत्तराखंड में क्या मॉडल की हम बात कर रहे हैं। तो देखिए, मैं दिल्ली से आया हूं और दिल्ली में अरविंद केजरीवाल जी के नेतृत्व में पिछले पांच साल से जो सरकार काम कर रही है, अब तो साढ़े पांच साल हो गए, दूसरी सरकार आ गई है, तो लगभग साढ़े पांच साल पहले दिल्ली के लोगों ने अरविंद केजरीवाल जी के नेतृत्व में ईमानदार राजनीति चुनी थी और उस ईमानदार राजनीति की वजह से आज दिल्ली में स्कूल अच्छे हो गए हैं। दिल्ली के गवर्नमेंट स्कूल से निकल निकल के बच्चे आईआईटी में जा रहे हैं। एक एक स्कूल से इसी साल एक स्कूल से पांच बच्चे आईआईटी में गए हैं। अस्सी लड़कियों में से छत्तीस लड़कियों ने नीट क्लियर किया है। ऐसे बहुत सारे उदाहरण हैं, मैं तो एक उदाहरण दे रहा हूं। आज दिल्ली के हॉस्पिटल्स की चर्चा चारों तरफ हो रही है। देश का शायद एकमात्र ऐसा हॉस्पिटल दिल्ली में है जहां पिछले सात आठ महीने में दस हजार कोविड के पेशेंट्स ठीक किए हैं जिसने।
आयुर्वेदिक के नाम पे देखें तो देश का एकमात्र आयुर्वेदिक हॉस्पिटल है जिसने एक महीने से लेके और 106 साल तक के व्यक्ति को कोविड से ठीक किया है। 2000 लोग आयुर्वेद हॉस्पिटल है ठीक। तो दिल्ली के हॉस्पिटल की चर्चा देश विदेश में भी हो रही है और कोविड जैसी महामारी में क्योंकि पांच साल तैयारी हुई तो कोविड जैसी महामारी से लड़ने में हम लोग कामयाब हुए उस हेल्थ मॉडल की वजह से। जिस देश, जिस समय देश में मंदी का भयंकर दौर था, चारों तरफ नौकरियां छूट रही थीं, चारों तरफ पर कैपिटा इनकम घट रही थी, दिल्ली की per capita income honest politics की वजह से गवर्नेंस आगे बढ़ती चली गई। सारी सरकारें बजट का रोना रो रही थीं। पिछले पांच साल में दिल्ली का बजट तीस हजार करोड़ से बढ़ के पैंसठ हजार करोड़ रुपए हो गया, जो दिल्ली के इतिहास, देश के इतिहास में कभी नहीं हुआ कि किसी एक सरकार के टेन्योर में किसी राज्य सरकार का बजट दोगुना हो। ये इसलिए कह रहा हूं क्योंकि दिल्ली का एक मॉडल समझ में आ सके। और जब पैसा बढ़ा, सरकार की आमदनी बढ़ी, तो सरकार ने उस पैसे को और जनउपयोगी कामों में इन्वेस्ट किया, जैसे बिजली सस्ती करना। आज दिल्ली में 24 घंटे बिजली मिल रही है केजरीवाल जी के नेतृत्व में, और एक लगभग लगभग 60 से 80 परसेंट आबादी को हर महीने फ्री बिजली मिलती है। वहां पर पानी मिल रहा है, फ्री मिल रहा है, लोगों के लिए रोजगार क्रिएट हुए हैं, इकोनॉमी आगे बढ़ी है। तो ये सब इसलिए हुआ क्योंकि पांच साल पहले दिल्ली के लोगों ने एक ईमानदार सरकार चुनी थी और ईमानदार राजनीति की वजह से ये हुआ। अब मैं थोड़ा उत्तराखंड के मॉडल की तरफ आता हूं। उत्तराखंड का वर्तमान मॉडल क्या है? पांच साल पहले उत्तराखंड के लोगों ने जिन नेताओं को चुना, मैं उनसे पूछना चाहता हूं, आपने उत्तराखंड के लिए क्या किया? मैं उनसे पूछना चाहता हूं कि पांच साल में पांच काम बता सकते हैं आप कि हमने ये उत्तराखंड में ऐसे काम किए जिसका पूरे उत्तराखंड की जनता पे पॉजिटिव इंपैक्ट पड़ा। पांच काम। मैं उत्तराखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत जी को चुनौती देकर कहना चाहता हूं कि आप पांच काम बता दीजिए जिसकी वजह से जनता ये कह सके कि साहब हमारे मुख्यमंत्री ने हमारे लिए ये काम किया। ये आपका मॉडल है। ये उत्तराखंड में त्रिवेंद्र सिंह रावत जी की गवर्नेंस का मॉडल है। और मैं चैलेंज देके कहता हूं, आप डिबेट कर लीजिए इस बात पे। हम कह रहे हैं कि हम नई नई पार्टी थे, पांच साल के अंदर अंदर दिल्ली में सरकारी स्कूल ऐसे कर दिए कि पूरे दिल्ली के लाखों बच्चों को फायदा हो रहा है, लाखों लोगों को हॉस्पिटल सिस्टम का फायदा हो रहा है, 80 परसेंट आबादी को दिल्ली को फ्री में बिजली मिल रही है, 24 घंटे बिजली मिल रही है, पानी का फायदा हो रहा है, पर कैपिटा इनकम ऊपर चली जा रही है, लगातार हर चीज में फायदा हो रहा है। महिलाओं को, पूरी दिल्ली की महिलाओं को बस यात्रा फ्री मिल रही है, जिससे कि घर की आमदनी बढ़ रही है उनके। मैं पूछ रहा हूं और चुनौती देके कहता हूं, जहां मर्जी डिबेट कर लीजिए त्रिवेंद्र सिंह रावत जी, पांच काम आप बता दीजिए जिससे उत्तराखंड की जनता को फायदा हो रहा हो। लेकिन मॉडल क्या है, मैं दो तीन मिनट लूंगा आपके, इससे पहले कि आप अपने सवालों पे आए, फिर काफी लोगों के सवाल होंगे इस संवाद में। मैं यहाँ के मॉडल पे जिस रूप में मैं देख रहा हूं अभी और जिस रूप में आप में से बहुत सारे लोग देखते हैं, यहां भी बहुत लोग बैठे हैं, पांच काम बता दें जिनसे आपको फायदा हुआ हो। उत्तराखंड की सरकार के पांच काम बता दें। पत्रकार बैठे हैं, पांच, इस सरकार के पांच साल खोज लाओ, पांच साल के पांच काम खोज लाइए कि साहब हम इस सरकार ने पांच काम ऐसे किए हैं जिसकी वजह से उत्तराखंड के सारे लोगों को ये, ये फायदा हो गया। ढूंढ के नहीं मिलेंगे, आपको याद नहीं आएगा, गिनाने में याद नहीं आएगा। पांच काम। यहां क्या याद आएगा? बीजेपी और कांग्रेस दोनों के बारे में मैं बात कर सकता हूं। यहां याद आएंगे कि साहब कांग्रेस के एक नेता थे रावत जी, उनके बारे में कोई स्टिंग आया तो वो चुप हो गए, वो त्रिवेंद्र रावत जी पे कुछ नहीं बोलते। अब त्रिवेंद्र सिंह रावत जी का भी स्टिंग आ गया, मैंने सुना कहीं मीडिया में सुना था, उनके बारे में भी कोई स्टिंग आ गया। अब वो पिछले कांग्रेस के मुख्यमंत्री के बारे में कुछ नहीं बोलते। तो एक तरफ आज जब मैं उत्तराखंड में आया हूं तो एक तरफ दिल्ली का केजरीवाल जी का मॉडल ऑफ गवर्नेंस है और एक तरफ ये स्टिंग मॉडल ऑफ गवर्नेंस है। ये स्टिंग ऑपरेशन वाले मुख्यमंत्री जो हैं ये उत्तराखंड के लोगों के सपने पूरे नहीं कर सकते। ये स्टिंग ऑपरेशन वाले मुख्यमंत्री जो हैं ये यहां स्कूल पर खर्च नहीं कर सकते, ये स्टिंग वाले मामलों पर खर्च कर सकते हैं। ये स्टिंग वाले मंत्री जो हैं, मुख्यमंत्री जो हैं, ये सरकारें, सरकारी स्कूल तो छोड़ दो, अस्पताल नहीं बनवा सकते, ये सड़कें नहीं बनवा सकते, ये रोजगार नहीं खड़े कर सकते, ये बिजली सस्ती नहीं कर सकते, ये पीने का पानी उपलब्ध नहीं करा सकते, इकोनॉमी। तो आज उत्तराखंड के सामने दो मॉडल है। अभी तक तो विकल्प नहीं था, कांग्रेस हटाई बीजेपी ले आए, बीजेपी हटाई उसको ले आए, मॉडल एक ही था, एक मुख्यमंत्री का स्टिंग, दूसरे सरकार का मुख्यमंत्री चुप, दूसरी सरकार के मुख्यमंत्री का भी स्टिंग आ गया, पहली सरकार का मुख्यमंत्री चुप, पहली पार्टी का मुख्यमंत्री चुप। तो दोनों एक दूसरे के स्टिंग के बारे में चुप है क्योंकि सबको पता है कि हमारे स्टिंग है। तो आज एक तरफ स्टिंग राज्य है, स्टिंग मॉडल ऑफ गवर्नेंस है, एक तरफ केजरीवाल मॉडल ऑफ गवर्नेंस है। मैं उत्तराखंड के लोगों को कहना चाहता हूं कि एक बार केजरीवाल जी पे भरोसा तो करके देखिए, आप इन दोनों पार्टियों का नाम भूल जाएंगे। जैसा दिल्ली में हो गया, दिल्ली में हो गया है। पहली बार तो कहते थे जी वो क्या बोलते हैं, बबल, पानी का बबूला है, एक बार ही उठता है जी, दूसरी बार भी ऐसे ही आ गए। तो ये इसीलिए हुआ क्योंकि Kejriwal of model of governance में लोग दूसरी पार्टियों के नाम भूल जाते हैं, और ये उत्तराखंड में भी होगा। बस मैं अपील यही करना चाहता हूं कि ये आज देवभूमि के लोगों ने जो सपना देखा है उत्तराखंड को लेके, और 20 साल पहले भी देखा था, उस सपने को सच करने का वक्त आ गया है। आपने एक पार्टी हटाई, दूसरी लाके देखी, दूसरी हटाई, पहली लाके देखी, पहली हटाई, फिर दूसरी लाके देखी, दूसरी हटाई, फिर पहली लाके देखी, कांग्रेस हटाई, बीजेपी, बीजेपी हटाई, कांग्रेस, कांग्रेस, बीजेपी, बीजेपी, कांग्रेस, उससे नहीं निकला देवभूमि का सपना। देवभूमि का सपना जो हम सब लोगों ने यहाँ उत्तराखंड के खासतौर से लोगों ने उत्तराखंड बनाते वक्त देखा था, वो सपना केजरीवाल मॉडल ऑफ गवर्नेंस ही पूरा हो सकता है। तो इसलिए केजरीवाल जी को एक मौका देके देखें, आप बाकी पार्टियों के नाम भूल जाएँगे। ये मॉडल की बात करने में दिल्ली से यहाँ आया हूँ और आज सुबह मैं कैंची धाम गया था। देवभूमि है, उत्तराखंड के कण कण में देवता देवत्व बसा हुआ है। और मैं जब आज सुबह कैंची धाम गया तो बहुत, मतलब सच में नाम तो मैं तो पहली बार जाना हुआ, मैंने बहुत बार मन बनाया था, नाम बहुत सुना हुआ था, बट वास्तव में आज वहां जाके फील हुआ कि जब कोई बहुत पहुंचा हुआ समाधिस्थ व्यक्तित्व किसी स्थल पे रह जाए, अपने टच कर जाए, उसको वहां अपने व्यक्तित्व की उपस्थिति छोड़ जाए, तो उसमें कितना देवत्व, कितनी शांति मिलती है। मैंने व्यक्तिगत रूप से अनुभव किया। उसके लाखों फॉलोअर्स हैं उत्तराखंड में। मैं उनसे भी कहूंगा कि आज आप देवभूमि के लिए हम सबके पास मौका है। एक तरफ स्टिंग राज्य है, एक तरफ आपको चाहिए राम राज्य। तो राम राज्य की बात करिए, स्टिंग राज्य को छोड़ दीजिए। Thank you.
चलिए, ये बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल भी था जनता का, जो जिसका जवाब आपने दे भी दिया है। तो संवाद के कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हैं, लेकिन कुछ सवाल मैं आपसे पूछूंगा और उसके बाद जनता के भी कुछ सवाल हैं जिनमें पर्ची आप उठाएंगे और नाम लेंगे, उसके बाद जो व्यक्ति का जो सवाल होगा वो व्यक्ति सवाल पूछ सकता है। पहला सवाल मेरा मनीष जी आपसे ये है कि चुनावी घोषणा के बाद उत्तराखंड का आपका पहला दौरा है और कैंची धाम से आपने शुरुआत की है, इसके बारे में क्या कुछ कहना चाहेंगे?
मैंने आज कैंची धाम में जाके ये प्रार्थना की कि वहां जाके जो पवित्र अनुभव हो रहा था ना, जो बहुत अच्छी पॉजिटिव सी फीलिंग आ रही थी वहां पे बैठ के, अपने लिए आ रही थी, मतलब कोई ऐसा नहीं है कि, तो वहां मैं प्रार्थना ये कर रहा था कि उत्तराखंड के लोगों को भी, देश के लोगों को भी हम ऐसी शिक्षा दे सकें कि सबके जीवन में इतनी शांति आए, ऐसी गवर्नेंस दे सकें, ऐसी राजनीति दे सकें कि सबके जीवन में इतनी मदद हो, ऐसी राजनीति की स्थापना हो देश में, उत्तराखंड में।
जी सर, कल का जब आप उत्तराखंड आए, ठाकुर द्वारा पर हमने देखा, कई जगह हमने देखा कि सैकड़ों की तादाद में जनता का प्यार आपको मिला, तो कैसा आपने महसूस किया?
जनता तैयार है, लोग मन बना चुके हैं। लोगों ने उत्तराखंड के बारे में एक बड़ी, अभी मैं किसी कुछ पत्रकारों के समूह से बात कर रहा था तो कह रहे थे जी उत्तराखंड के युवा जो हैं, मैं दिल्ली के बारे में कुछ बता रहा था कि दिल्ली में ये किया, दिल्ली में वो किया, केजरीवाल जी ऐसा करते हैं। बोले जी देखो आप चिंता मत करो, उत्तराखंड में लोग अच्छे से जानते हैं, उत्तराखंड के गांव का लड़का या तो आर्मी में जाता है देशभक्ति करने, या दिल्ली में जाता है नौकरी करने। तो उत्तराखंड के गांव-गांव में लोग जान रहे हैं, यहाँ से बहुत सारे गांवों के लोग दिल्ली में आके रह रहे हैं, वर्षों से रह रहे हैं, जिनको पहली बार लगा है कि यार एजुकेशन ये होती है, सरकार ये होती है। वो अपने गांव बात करते हैं, वो बताते हैं कि हमने अपने गांव का बात की, तो वहां पूछते हैं भाई ये झाड़ू वाले दिल्ली कब आएंगे, तो अब झाड़ू वाले उत्तराखंड कब आएंगे, तो अब झाड़ू वाले उत्तराखंड आ रहे हैं और जोश के साथ आ रहे हैं।
एक और मेरा एक और मेरा महत्वपूर्ण सवाल है सर कि जनता से ही ये सवाल है कि आम आदमी पार्टी ने जब से ऐलान किया है तो लोगों में एक उम्मीद बढ़ गई है आम आदमी पार्टी को लेकर। तो 2022 के चुनाव की अगर हम बात करें तो क्या कुछ आपका जो लक्ष्य होगा, क्या कुछ लक्ष्य होगा और क्या कुछ मोटिव आपका होगा?
मोटिव, मोटिव तो यही होगा साहब कि जैसा काम दिल्ली में किया है, जो केजरीवाल मॉडल ऑफ गवर्नेंस दिल्ली में स्थापित हुआ है, वही केजरीवाल मॉडल ऑफ गवर्नेंस उत्तराखंड में भी स्थापित हो। उत्तराखंड के स्कूलों के लिए आपने देखा ना उत्तराखंड में कितने सारे स्कूल बंद हुए हैं, पत्रकार मुझे बता रहे थे करीब पांच छह हजार स्कूल, गवर्नमेंट स्कूल बंद हो गए हैं। मैं भी किसी शिक्षा की मीटिंग में था, वहां भी मुझे मेरे सामने मुद्दा आया, साहब क्या करें बच्चे ही नहीं जाते गवर्नमेंट स्कूल्स में, इसलिए गवर्नमेंट स्कूल बंद करने पड़ रहे हैं, हम एडजस्टमेंट कर रहे हैं। तो मैंने उनसे कहा भैया एडजस्टमेंट करने से पहले थोड़ा सा आर एन डी करा लो, रिसर्च करा लो, आपको पता चल जाएगा कि जिन सरकारी स्कूलों में आज पेरेंट्स अपने बच्चों को नहीं भेज रहे हैं, उसके आसपास पुराने शिक्षा मंत्री, पुराने शिक्षा अधिकारियों के कितने प्राइवेट स्कूल खुले हैं, उसके आसपास ही देख लो, आपको पता चल जाएगा कि जिन लोगों के ऊपर इस सरकारी स्कूल को चलाने की जिम्मेदारी थी, उन्होंने वहां पे प्राइवेट स्कूल खोल दिया और उसका सरकारी स्कूल का भट्टा बिठा दिया। अब आप कह रहे हो हम बंद करेंगे। आज दिल्ली में स्कूल पे स्कूल खुलते चले जा रहे हैं, प्राइवेट स्कूलों से निकाल के लोग गवर्नमेंट से, में डाल रहे हैं, यहां पे गवर्नमेंट स्कूल बंद कर रहे हैं। तो स्कूलों का मॉडल, बिजली का मॉडल, पानी का मॉडल, अस्पताल का मॉडल, नौकरियों का मॉडल, ये हम उत्तराखंड लेके आ रहे हैं। और इस, इसको, ये हमारा मोटिव है। जब आपने कहा मोटिव, उसके नीचे लक्ष्य, ये सब शब्द हैं। ऐसे देखें तो लक्ष्य हमारा यह है कि सत्तर की सत्तर सीटों पर चुनाव लड़ेंगे और जैसा दिल्ली में सरकार बनाई, सत्तर में से सड़सठ सीटों वाली सरकार, वैसी सरकार बनाएंगे।
सर, हमारी शुभकामनाएं आपके साथ है और इस कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हैं।
Thank you.
और जनता, जनता में काफी उत्सुकता थी कि इस संवाद के कार्यक्रम को आगे बढ़ाया जाए, तो मैं आपसे एक निवेदन करूंगा कि आप पर्ची आप उठाएं, जिसका भी नाम आएगा वो व्यक्ति, जी सर जी,
अच्छा, पर्ची मुझे ही उठानी है। thank you.
तो वो व्यक्ति अपना सवाल अब पूछ सकता है।
लीजिए आप।
तेजेंद्र पाल सिंह, तेजेंद्र जी आप सवाल पूछ सकते हैं। अब माइक।
अच्छा उधर।
जी सर।
सर नमस्कार। सर कैसे हैं सर?
बिल्कुल ठीक हूँ एकदम।
सर बिजली पानी मुफ्त की जाएगी उत्तराखंड में?
बिल्कुल होगा, इसीलिए मैंने कहा ना, देखो जनता तो खूब टैक्स देती है। आपके सामने मैं रख दूं, लोग पूछते हैं भाई पैसा कहां से ला रहे हो? आपके सवाल के जवाब के पहले वो मैथमेटिक्स मुझसे पूछते हैं लोग कि भाई आप दिल्ली में पैसा कहां से लाए? साहब मैंने बताया कि जनता के टैक्स में सरकारें जो हैं, सरकार में बैठे हुए लोग दो तरह से चोरी करते हैं। एक तो इकट्ठा करने में चोरी करते हैं और फिर उसको खर्च करने में चोरी करते हैं। थोड़ा सा एक मिनट लूंगा आपका जवाब देने में। कैसे चोरी होती है? हमने दिल्ली में एक प्रयोग किया किसी उसमें, आप हजार रुपए का खाना खाने गए, आप बारह परसेंट में टैक्स दे के आए। अब जब बेईमान राजनीति होती है तो वो बारह परसेंट का जो टैक्स दे के आए, हजार रुपए का बिल था आपका होटल का, रेस्टोरेंट का, आप वहां ग्यारह सौ बीस रुपए का टैक्स, मतलब पूरा बिल दे के आए, तो एक सौ बीस रुपए टैक्स के दे के आए। तो होता क्या है कि बेईमान नेता, बेईमान इंस्पेक्टर और बेईमान वो व्यक्ति जो आपसे टैक्स ले रहा है, वो क्या है, आपस में कनाइवेंस कर लेते हैं और शाम को बैठ के बहुत जगह वो बिल डिलीट कर देते हैं। ऐसा बहुत जगह होता है। ये मैं सिर्फ एग्जाम्पल के तौर पे कह रहा हूं। हमने वहां उसको चेक किया, एक रेस्टोरेंट में, बड़े नामी रेस्टोरेंट में शाम को रेड डाली और दिन में उसमें से कई परचेज कराई, तो वहां से ये सबूत मिला। उसके बाद चोरी बंद हुई वहां। आप तो टैक्स का पैसा दे आए ये सोच के कि भाई हम तो सरकार में दे रहे हैं, वहां बैठ के कोई इंस्पेक्टर, कोई नेता मिलके उसमें चोरी करवा रहा है। तो पहला तो टैक्स कलेक्शन में चोरी, दूसरा उस कलेक्शन से जब सड़क बनाई तो तीन सौ करोड़ रुपए की सड़क साढ़े तीन सौ करोड़, चार सौ करोड़ में बनी। केजरीवाल मॉडल ऑफ गवर्नेंस में वही सड़क तीन सौ रुपए की जिसकी बनती है वो ढाई सौ करोड़ में बन जाती है। तो ये जो पैसा बचता है, इकट्ठा करने में भी ज्यादा इकट्ठा हुआ, तीस हजार करोड़ का बजट साठ हजार करोड़ रुपए हो गया। और जब साठ हजार करोड़ रुपए बजट हो गया और सस्ते में काम होने लगे ईमानदारी की वजह से, तो उसके बाद पैसा बचा। तो केजरीवाल जी बोले इससे बिजली सस्ती करो गरीब आदमी के लिए, इससे पानी सस्ता करो, इससे महिलाओं के लिए बसें फ्री कर दो। तो उत्तराखंड के लोग भी खूब टैक्स दे रहे हैं। उस टैक्स के कलेक्शन में चोरी रोकना और उस टैक्स के खर्च होने में चोरी रोकना, इतने भर से इतना पैसा आराम से आ सकता है कि बिजली तो क्या बहुत सारी चीजें सस्ती हो सकती हैं। Thank you.
दूसरा सवाल सर।
अच्छा, क्वेश्चंस की लॉटरी है।
चलिए सर मैं ही उठा लेता हूँ।
Thank you.
और संदीप तिवारी, संदीप जी आप अपना सवाल पूछ सकते हैं। संदीप तिवारी जी।
माइक.
बहुत बहुत स्वागत है मनीष जी आपका उत्तराखंड पधारने पर।
बहुत शुक्रिया संदीप जी।
आम आदमी पार्टी का मैं बहुत शुरू से ही एक फ़ैन रहा हूँ और आप लोगों को उस रामलीला आंदोलन की के रामलीला मैदान के उस आंदोलन से आप लोगों को देखता हुआ आया हूँ, आज से नहीं पिछले लगभग दस वर्षों से, और देखा है कि इस पार्टी की ग्रोथ कैसे कैसे धीरे धीरे एक सिविल सोसाइटी मूवमेंट था जो एक पॉलिटिकल मूवमेंट में बदला। दुनिया में शायद ही अपना एक अनूठा एग्जाम्पल है। दुनिया के विश्व इतिहास में, मैं इतिहास का ही विद्यार्थी रह चुका हूँ, विश्व इतिहास में ऐसा उदाहरण कहीं देखने को नहीं मिलता कि जहाँ पर इस तरीके से एक सिविल आंदोलन शुरू हुआ और पॉलिटिकल आंदोलन में तब्दील होकर आज आप लोग एक वैकल्पिक राजनीति में एक वैकल्पिक पार्टी के रूप में उभरे। लोग आपको कांग्रेस और बीजेपी के एक विकल्प में रूप में देखते हैं। थोड़ा सा कहीं पर थोड़ा सा ओवर एम्बिशन आपकी बात में नजर आया जब आपने बोला कि लोग मन बना चुके हैं, लोग तैयार हैं। मुझे लगता है कि उत्तराखंड एक, एक ऐसा राज्य है जो कि वो भी एक आंदोलन से निकला हुआ राज्य है। लोगों के मन में बहुत बड़ी बड़ी आशाएं थी, लेकिन सारी की सारी आशाएं धूल धूसरित हो गई। दो मिनट लूंगा, जरा प्रश्न लंबा है मेरा। सत्तर सीटें उत्तराखंड में, एक वर्ष से कम कम का समय रह गया चुनाव होने में। हमें यहाँ पर नेता नहीं चाहिए, हमें यहाँ पर आपकी पार्टी के वॉलंटियर्स चाहिए, जैसे वॉलंटियर्स आपने दिल्ली में तैयार किए थे। अगर एक वर्ष का इतना कम समय की यहाँ पर तो आप नेता, ऐसा लग रहा है कि जैसे आप नेता चुनने आए। हमें वॉलंटियर्स चाहिए, हमें सोशल सर्वेंट्स चाहिए, जो कि एक एक जन आंदोलन के रूप में यहाँ पार्टी की शुरुआत होनी चाहिए। इतना कम समय बचा है, आप लोग कैसे तैयारी करेंगे, कैसे, क्योंकि चूंकि केजरीवाल और आप, केजरीवाल जी और आप तो दिल्ली में बिजी रहेंगे, यहाँ पर आप हमें ऐसे कौन से नेता देंगे जो हमारा मार्गदर्शन कर सके, ताकि जो है आप पार्टी यहाँ पर एक अपनी सरकार स्थापित कर सके। धन्यवाद।
देखिए, नेता तो जनता ही देती है। केजरीवाल जी और हम जब नेता देने लगेंगे ना तो वो हमारा आदमी बन जाएगा। नेता जब जनता से निकल के आएगा तो वो जनता का काम करता है और यहाँ भी जनता से ही निकलेगा। लेकिन 2013 में जब हम चुनाव लड़ रहे थे तब भी बहुत लोगों ने यही कहा था कि भाई राजनीति में लंबा है। बात ठीक है, राजनीति लंबा काम भी है, लेकिन आज उत्तराखंड के लोग, मैं आपकी बात से सहमत हूं, हो सकता है ओवर स्टेटमेंट लगे कहीं जाके, पर आज उत्तराखंड के लोग जान रहे हैं कि यार एक्स पार्टी ले आओ या वाई पार्टी ले आओ, कांग्रेस ले आओ या बीजेपी ले आओ, काम तो इन्होंने सब्सिडी घोटाले का ही करना है, काम तो इन्होंने स्कॉलरशिप घोटाले का ही करना है, काम तो इन्होंने कुंभ घोटाले का ही करना है, काम तो इन्होंने सड़क में घोटाले का ही करना है। तो मन वो बना चुकी है कि हमें बदलना है अभी। और बदलने का प्रमाण ये है कि हर बार उत्तराखंड की जनता कांग्रेस से छली जाती है तो बीजेपी को चुनती है, फिर बीजेपी से छला हुआ महसूस करती है तो फिर कहती है बदलना है, कांग्रेस को चुनती है, फिर कांग्रेस से छली जाती है, फिर कहती है बदलना है, पांच साल बाद फिर बीजेपी को चुनती है। तो आज विकल्प है उनके पास में, स्टिंग ऑपरेशन ऑफ गवर्नेंस और केजरीवाल ऑपरेशन ऑफ गवर्नेंस में, Kejriwal governance model of governance के रूप में विकल्प है। जनता बदलने का मन बना चुकी है। हम, हमारी टीम, हमारे कार्यकर्ता, हमारे यहाँ के लीडरान अगर विकल्प के रूप में खड़े हो गए तो एक साल के अंदर अंदर वो हो सकता है जो दिल्ली में हुआ था, और दिल्ली में वो हो गया तो पांच साल के अंदर अंदर उत्तराखंड में भी वो हो सकता है जो पिछले पांच साल में दिल्ली में हुआ था। Thank you.
Doctor Ajay Pandey ji हाथ उठाएं जी, आप अपना सवाल पूछ सकते हैं।
मनीष सिसोदिया जी, आपका सादर स्वागत है। मैं doctor Ajay Pandey, IMA Indian Medical Association local branch का सर प्रेसिडेंट हूँ। आपका बहुत तहे दिल से स्वागत करता हूँ।
जी डॉक्टर साहब।
हमारे साथ में डॉक्टर खुराना जी भी हैं जो उत्तराखंड स्टेट के प्रेसिडेंट हैं इस वक्त, I Indian Medical Association. Sir, Indian Medical Association, we are not here to support any party, it's individual and professional है। हमारी तीन विंग्स हैं, हम लोग चैरिटी भी करते हैं, हमारे हर चीज़ की जनसेवा भी करती हैं।
Yes, highly professional, I know,
sir, sir हम लोगों का ये है कि, कि स्टेट में एक क्लिनिकल एस्टेब्लिशमेंट एक्ट जो उत्तराखंड सरकार ने लगाया है सर, उसके जो नॉर्म्स आप भी जानते हैं सर, it's very draconian law है सर। इसमें अगर आपकी पार्टी आती है तो वो इसमें इस क्या अमेंडमेंट करेगी, इसमें आपका क्या, आप मैनिफेस्टो में कैसे इसको प्रेजेंट करेंगे सर। दूसरा सर, दूस-, सर दूसरा मेरा सवाल है सर, जैसे पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड है सर, पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड में हम लोगों के लिए जो हॉस्पिटल्स के नॉर्म्स हैं they are something different, because, uh, हमारे जो आपके आम आदमी पार्टी के जो थे उन्होंने बिल्कुल सही कहा था, it's a geography, Uttarakhand is something different from, uh, Delhi, we can not compare with, हम लोगों ने भी सर वहीं दिल्ली से पढ़े हुए, we can not compare with health status, we can not compare with medical college, we can not compare with school education से, क्योंकि बहुत रिमोट एरियाज में पाँच पाँच किलोमीटर्स में भी एरिया है, तो we can not compare.
of course.
Geographical strains के हिसाब से सर पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड में बीएमडब्ल्यू के वेस्ट सॉल्यूशंस में, बायोमेडिकल वेस्ट सॉल्यूशंस में आपकी पार्टी सर का आपका स्टैंड रहेगा। तीसरा सर कि हाँ, तीसरा सर क्या है कि डॉक्टर्स के लिए सिक्योरिटी एक्ट जो है सेंट्रल ने पास किया है, बट वो स्टेट ने पास नहीं, क्योंकि सिक्योर किसी भी डॉक्टर्स के लिए safety and security, we are sophisticated person, we can not, किसी के साथ हम लोग लड़ झगड़ नहीं सकते।
सर थोड़ा संक्षिप्त में सवाल रखिए।
तो सर डॉक्टर्स के लिए security protection act for their self and for their establishment में, इसमें आपका आम आदमी पार्टी का क्या स्टैंड रहेगा सर, इस because these are all state matters, तो इसमें ये मैं आपसे वो कर।
इसमें थैंक यू डॉक्टर साहब आपके सवालों के लिए, और क्योंकि बहुत टेक्निकल है और निटिग्रिटीज वाला क्वेश्चन है आपका, एंड, uh, अनफॉर्चुनेटली मैं क्योंकि डायरेक्ट मेडिकल को देखता नहीं हूँ तो इसलिए मेरे पास उतनी नॉलेज जितनी आपके पास में है उतनी है नहीं इसकी। पर पॉलिटिकल प्रिंसिपल हमारा बेसिक जो केजरीवाल जी का है कि सबसे पहले स्टेक होल्डर की प्रॉब्लम समझ लो और नीड समझ लो। तो आज अगर डॉक्टर्स की सिक्योरिटी से लेके और जो आपने टेक्निकल एक्ट बताए, इसमें जिसमें डॉक्टर्स का भला, जिसमें मेडिकल सेक्टर का भला है, होगा वही स्टैंड हमारा वही रहेगा। यहाँ इज्म नहीं चलेगा, ये केजरीवालिज्म कुछ नहीं है या मनीष सिसोदिज्म कुछ नहीं है, आम आदमी पार्टिज्म कुछ नहीं है।
यहाँ इज्म नहीं है, यहाँ यह है कि आपके साथ बैठ के medical fraternity plus medical sector के लिए जो बेस्ट हो करना वो चाहिए, किसी का इज्म नहीं चलना चाहिए। जी आज हमें लग गया किसानों के लिए कर दो, किसान कह रहे हैं नहीं करो, वो कह रहा है करो, तो वो उसमें झगड़ा है। फिर बेस्ट है कि जो डॉक्टर्स के लिए, जो पेशेंट्स के लिए सबसे बेस्ट है वो करना है, ये बेसिक चीज है। आपने पॉल्यूशन के बारे में कहा, मतलब दिल्ली पहला ऐसा शहर राज्य है जहाँ इतनी ई प्रोग्रेसिव, इतनी प्रोग्रेसिव ई पॉलिसी बनी है, ई व्हीकल पॉलिसी बनी है। और आज हम जितने चार्जिंग स्टेशन ई व्हीकल को प्रमोट कर रहे हैं, I think पूरे देश में कोई नहीं कर रहा है उसने उतने बड़े पैमाने पर, उतने उस पर। So e vehicles are the best solutions and they are the, अब तो रेडीमेड आज की तारीख में दुनिया भर में टेक्नोलॉजी इतनी अवेलेबल है। तीसरी चीज आपने कही, yes we can't compare every state but we can learn from lot of places. हम बहुत सारी दुनिया में रिमोट प्लेसेस हैं और दुनिया की गवर्नमेंट्स ने रिमोट प्लेसेस में अच्छी एजुकेशन देने के, अच्छे टूरिज्म स्पॉट डेवलप करने के, अच्छे रोजगार देने के मॉडल्स डेवलप किए हैं। हम उनसे इंस्पायरेशन लेके अपना उत्तराखंड का बढ़िया मॉडल डेवलप कर सकते हैं। उस पर दो हैं, एक, हाँ, thank you,
mister Alok Pandey, Alok Pandey ji हाथ उठाएँ जी, आप अपना सवाल पूछ सकते हैं sir।
thank you Alok ji,
A very good evening to you sir, welcome to the state of Devbhoomi. और मुझे बड़ी खुशी हुई आपसे मिलकर सर। आपका पहले न्यूज़ में हम देखते रहते हैं, न्यूज़पेपर में पढ़ते रहते हैं, लेकिन आज इंटरैक्टिव सेशन में आपसे वन टू वन मुलाकात हो रही है। I am really very happy sir.
thank you Alok ji.
और दूसरा सर, आपने जो अपना उत्तराखंड का दौरा शुरू किया वो कैंची धाम से शुरू किया है और वेरी रिलीजियस प्लेस, और कहते हैं कि यहाँ से जो भी आप मांगते हैं उसकी मान्यता पूरी होती है।
मांग लिया है जी आज,
तो डेफिनेटली आपने मांगा मांगा होगा सर, आप पार्टी यहाँ पावर में आए, and I am sure sir in the next election AAP party will win the thunderous majority.
thank you.
सवाल तो सर बहुत हैं, लेकिन uh, मैं सिर्फ दो तीन सवाल पूछना चाहूँगा। पहला सवाल मेरा यह है, जैसे आपने अभी जिक्र किया,
सर एक सवाल, थोड़ा समय का अभाव है तो माफ कीजिएगा, एक सवाल आप ji.
don't worry, I will ask just two question. पहला सवाल सर, जो आपने खुद ही इसका जवाब दिया है पहले कि आप पार्टी 2017 में कोई इलेक्शन में हिस्सा नहीं लिया था, लेकिन 2022 के इलेक्शन में आप पूरे 70 सीटें में चुनाव लड़ेंगे। तो क्या आप सर वाकई में 70 सीट में चुनाव लड़ने का प्लान कर रहे हैं, या आप सिर्फ कुछ उन सीटों में चुनाव लड़ेंगे जिसमें आपको लगता है कि आप पार्टी का अच्छा बहुमत है? दूसरा, क्या आप कोई चीफ मिनिस्टरियल कैंडिडेट इस इलेक्शन में प्रोजेक्ट करेंगे जिसके नीचे आप पार्टी उत्तराखंड स्टेट इलेक्शन में चुनाव लड़ेगी? और एक सवाल सर मेरा और है, दूसरा sir, since I being a great environmental lover, ये आपने भी देखा होगा कि उत्तराखंड में जो फॉरेस्ट कवर है सर, वो बहुत जल्दी डिप्लीट होते जा रहा है। वेरियस इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट जो यहाँ पर आ रहे हैं, जैसे अभी कुछ दिन पहले बोला कि जॉली ग्रांट एयरपोर्ट में एक्सपेंड करने के लिए दस हज़ार पेड़ काटे जाएँगे। इसी प्रकार देहरादून दिल्ली एक्सप्रेसवे के लिए भी शायद दस से बारह हज़ार पेड़ काटे जाएँगे। तो इस ढंग से सर यहाँ पर जो फॉरेस्ट कवर है बहुत डिप्लीट होते जा रहा है। तो कैसे सर आप डेवलपमेंट को और इन्वायरमेंट को इसको बैलेंस करते हुए, अगर आपकी पार्टी यहाँ पर पावर में आती है, जो उम्मीद करते हैं आएगी, तो कैसे आप इसको बैलेंस करेंगे?
थैंक यू आलोक जी। इसके मैं तीसरे से आ जाता हूँ, आपका फॉरेस्ट वाला जो इशू है। इसके जैसा मैंने कहा कि दुनिया में बहुत बड़े-बड़े बहुत सघन वन क्षेत्र हैं और वहां भी लोगों ने बहुत प्रोग्रेसिव डेवलपमेंट के मॉडल दिए हैं। आज अगर हम दिल्ली में एजुकेशन, हेल्थ सेक्टर इन सबसे काम कर पा रहे हैं तो इसलिए कर पा रहे हैं कि उतनी घन, घनी आबादी, उतनी mix poor plus urban plus rich आबादी के बीच में हेल्थ मॉडल्स क्या हो सकते हैं, वो हमने देश भर दुनिया भर से समझा और हमने बहुत सारी चीजें समझ के दिल्ली की चीजें इंट्रोड्यूस की। वैसे ही उत्तराखंड जैसे वन क्षेत्र के लिए, वन प्रदेश के लिए, हरित प्रदेश के लिए, मतलब जो ग्रीनरी है, डेंस फॉरेस्ट है, इन सबको प्रोटेक्ट करते हुए क्या डेवलपमेंट पॉलिसी, क्या डेवलपमेंट का फॉर्मूला, ऐसे बहुत सा, मतलब हम और आप जानते हैं बहुत सारे दुनिया भर में लोगों ने इंडस्ट्री भी लगाई है, सर्विस सेक्टर भी खड़ा किया है, रोजगार उसी से रोजगार निकाले हैं जिससे वो भी बढ़ता है, उसको बढ़ाना भी अपने आप में एक रोजगार है। लोगों को तो रोजगार चाहिए, आप काटने का लगा दो या बढ़ाने का लगा दो, है ना। उसी युवा को आप कह सकते हो भाई रोजगार लगाना है, पेड़ लगाने के लिए ले, रोजगार चाहिए। उसी युवा को कह सकते हो भाई चोरी छुपे पेड़ काटने का दे दे, युवा को तो रोजगार चाहिए, अब उसको तो घर चलाना है। तो पेड़ बढ़ाने का भी मॉडल हो सकता है, जंगल को बढ़ाने का भी एक मॉडल हो सकता है। आपने दो सवाल पार्टी से संबंधित किए, राजनीति से संबंधित किए। अ, अभी तो हम पहली बार चुनाव लड़ रहे हैं, इसलिए हमारे लिए तो ये कहना मुश्किल है जी हमारा यहाँ तो पहले कोई दूसरी तीसरी बार लड़ रहा हो तो उसको पता होता है कि साहब यहाँ पे तो ज्यादा वोट मिलती हैं, कम मिलती हैं। हम तो सत्तर की सत्तर सीटों पे चुनाव लड़ेंगे और सत्तर की जो हमारा आकलन है, सत्तर की सत्तर सीटों पर जनता दुखी है इन घोटालों से। इसीलिए मैंने आपको कहा ना कि लोग पहाड़ के गांव से लेके मैदानों के गांवों तक इस बात की चर्चा कर रहे हैं, साहब कहीं सब्सिडी का घोटाला हो रहा है, छात्रवृत्ति का घोटाला हो रहा है, कहीं कुंभ का घोटाला हो रहा है, लोग दुखी हैं इस बात से। तो हर जगह लोग चेंज करने को तैयार बैठे हैं। तीसरा आपने बहुत इंपॉर्टेंट सवाल पूछा <laughs> सीएम कैंडिडेट का, जो कल से, क्योंकि कई पत्रकार भी मेरे से, अ, पूछ रहे थे, उसके बारे में मैं ये कहना चाहता हूं कि उत्तराखंड में आम आदमी पार्टी का जो सीएम कैंडिडेट होगा, आज मैं ये कह सकता हूं कि जो भी होगा वो कट्टर देशभक्त होगा, वो ऐसा व्यक्ति होगा कि जिसपे उत्तराखंड के लोग ये कहेंगे कि इसने उत्तराखंड का होने के नाते हमारा मान सम्मान देश भर में बढ़ाया है, दुनिया भर में बढ़ाया है, वो ऐसा व्यक्ति होगा, वो युवाओं के लिए आदर्श होगा। इंतजार करिए, अरविंद केजरीवाल जी बाकायदा जनता के बीच में पूछ के डिस्कस करके उसका अनाउंसमेंट करेंगे। पर मुख्य ऐसा आदमी होगा जो उत्तराखंड के लिए जान देने को तैयार हो, देश के लिए जान देने को तैयार हो। ये हमारी जिम्मेदारी है।
हंसा बिष्ट जी, आप हाथ उठाएं, अपना सवाल पूछ सकती हैं आप।
अच्छा,
सर नमस्कार। आ, आप शायद मुझे नहीं जानते लेकिन मैं जानती हूँ, और जो ये देवभूमि में आप आए हैं, मेरे न्याय के देवता ने आपका वेलकम पहले ही कर चुका है।
thank you sir,
ये बारिश हमारे वहाँ पे शुभ मानी जाती है किसी भी कार्य के लिए।
thank you Hansa ji, thank you,
तो सर मैं आप, मेरा सवाल है आपसे, कोरोना का बड़ा भाई एक हमारे जो उत्तराखंड में फैला हुआ है, जिसको यहाँ पे शायद भ्रष्टाचार कहते हैं, तो सर वो इतनी अपनी चरम सीमा पे है, तो आप अगर हमारी आपकी सरकार उस पर आती है तो उसका वो क्या कदम उठाएंगे आप जिससे हमें उस पर राहत मिलेगी?
thank you Hansa ji इस पॉजिटिव नोट के लिए क्वेश्चन से पहले, और ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है। मुझसे कई जगह लोग पूछते हैं, यार आपने, जैसे कई राज्यों के लोग आते हैं हमारे पास में एजुकेशन सिस्टम को समझने के लिए, ऑफिसर्स, वहाँ के टीचर्स, वहाँ के head of the schools, education department के लोग, वो मुझसे पूछते हैं कि भाई ये क्या है, ऐसा हम अपने राज्य में कैसे कह सकते हैं? तो मैं उनको यही कहता हूं, पहले तो ऐसा मुख्यमंत्री चुनो जो मिड डे मील में पैसा ना खाता हो। पहले ऐसा मुख्यमंत्री चुनो जो बच्चों की किताबें और बच्चों की यूनिफॉर्म खरीदे और छात्रवृत्ति के लिए पैसा आवंटित करे। तो उसमें ये ना सोचे मुख्यमंत्री कि मेरा कितना कट मिलेगा, बल्कि ये सोचे कि इसमें कितने बच्चों का फायदा होने वाला है। दिल्ली ने, मैं, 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 मैं एक हंसा जी, तो ईमानदार राजनीति एक विकल्प के रूप में आज उत्तराखंड के लोगों में खड़ी है और पूरे सीटों पे, जैसा मैंने आलोक जी को भी बताया, चुनाव लड़ेगी।
सर थोड़ी सी, थोड़ी सी आपकी बात काटूंगी सर। हाँ जी सर,
और उत्तराखंड के लोग जो अपना एक बेचैनी है कि भाई हमें बदलना है, उसको आज यहां लाके खड़ा करेंगे। आप देखिएगा, अपने आप लेंगे।
Thank you sir.
Thank you, thank you.
Shri Nagesh Dubey ji अपना हाथ खड़ा करें और अपना सवाल आप पूछें। नागेश जी।
बहुत बहुत स्वागत है मनीष सिसोदिया जी आपका देवभूमि में। आ, सर जैसे कि दिल्ली में हमारे रिलेटिव्स भी रहते हैं, मैं भी जाता रहता हूँ, तो वहाँ की जनता आपसे बहुत खुश है, आपकी सरकार से, आप लोग के काम से।
तो इसी उम्मीद के इसी उम्मीद के साथ उत्तराखंड भी आप पार्टी का स्वागत करती है। और आपने जो यहाँ के प्रतिनिधि जो यहाँ मेहनत कर रहे हैं वो हम लोग देख रहे हैं। मैं आपको बता दूं, मैं नागेश दुबे मीडिया से ही हूँ यहाँ पर, तो मीडिया हम सभी सभी पार्टियों से मिलते रहते हैं। तो कहीं ना कहीं उनके दिल में भी डर है कि आप आ रही है तो कुछ नया लेके आएंगे। बट यहाँ की जो समस्या है सर कि उत्तराखंड को 20 साल हो गए बने हुए, बट यहाँ के भी आपने बताया था कि यहाँ के बच्चे या तो होटल मैनेजमेंट में या आर्मी में जाते हैं, बट यहाँ अब तक कि यहाँ पर पढ़ाई के लिए भी सुविधाएं नहीं है। अभी हमारे बगल में संजय जी बैठे हैं, वो बी आर्क में इनकी बेटी का हुआ है और इनको सीट नहीं मिल पा रही है। तो कई चीजें हैं। तो बेसिक हमारा जो सवाल है, हमारा सवाल ये है कि पलायन को लेकर के है कि जो हमारा पलायन है ये 20 साल हो गए फिर भी यहाँ से पलायन रुक नहीं रहा है। यहाँ के रोजगार के चलते यहाँ का जो यूथ है वो सीधे पढ़ता है, यहाँ के माँ बाप भी चाहते हैं कि तुम यहाँ मत कुछ करो, सीधे बाहर चले जाओ, जिस कारण हमें राजनीति में भी अच्छे लोग नहीं मिल पा रहे हैं। तो ये जो पलायन हमारा हो रहा है उसको रोकने के लिए आपके पास, आपके साथ क्या प्लानिंग है सर?
देखिए, उस पलायन की कॉज आपने एक तो आपने जिक्र किया, बल्कि दोनों ही आपने जिक्र किए हैं नागेश जी। उस पलायन की रूट कॉज में एक तो अच्छी शिक्षा का ना मिलना है। हर आदमी चाहता है भाई हम तो जैसे पढ़ लिए, मैं तो क्योंकि उत्तराखंड के, मेरी अपनी विधानसभा में इतने सारे लोग हैं उत्तराखंड के, सबसे बात होती है कि किन परिस्थितियों में निकले अपने गांव से, किन परिस्थितियों में दिल्ली में आके पहली बार रहे। तो पलायन करने वाले आदमी का सबसे बड़ा दर्द यही होता है, साहब मैं तो चलो जिन भी परिस्थितियों में बड़ा हो गया, युवा हो गया, पर मेरे बच्चे कम से कम अब उन परिस्थितियों में ना हो। सबके मन में यही रहता है। तो अगर उत्तराखंड में शिक्षा अच्छी हो गई तो मुझे लगता है देश नहीं विदेश से भी लोग, क्योंकि उत्तराखंड इतनी खूबसूरत जगह है और इसका मतलब विस्तार उस तरह से है पूरा हिमालयन बेल्ट में, मैदानी से लेकर पहाड़ तक, देश विदेश से लोग यहाँ आके पलायन करके रहना चाहेंगे कि अपने बच्चे भी यहाँ पढ़ा लेंगे और रोजगार भी यहाँ मिल जाएगा। और ये हो सकता है। आज मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि आज मैं अथॉरिटी से कह रहा हूं, देवभूमि में राम राज्य लाया जा सकता है। सवाल सिर्फ इतना है कि क्या हम स्टिंग राज्य से मुक्त हो पाएंगे? स्टिंग मुख्यमंत्री के राज्य से मुक्त हो जाइए, राम राज्य आएगा।
वसीम जी, आप अपना हाथ दिखाइए। वसीम जी,
वसीम जी
वसीम जी हैं?
शायद नहीं।
चलिए सर दूसरा।
Thank you.
Gargi Bisht ji, Gargi ji, Gargi ji अपना सवाल पूछ सकती हैं आप, लेकिन संक्षिप्त में आप सवाल पूछिएगा।
जी जी जी।
अच्छा अच्छा अच्छा। सिसोदिया जी, आपका स्वागत है उत्तराखंड में। हाँ, आप बहुत बार शिक्षा के क्षेत्र में बात कर चुके हैं।
Thank you ma'am.
मैं बस इतना जानना चाहती हूँ कि उत्तराखंड में आपकी क्या स्ट्रैटेजी रहेगी अगर आप पार्टी आती है शिक्षा को लेके। हाँ जी, थैंक यू.
पहले तो जैसा मैंने नागेश जी के सवाल के जवाब में भी कहा कि उत्तराखंड के हर बच्चे को शानदार सरकारी स्कूल में एजुकेशन मिल सके, ये जिम्मेदारी होनी चाहिए। दूसरा, शिक्षा का मॉडल वो होना चाहिए कि हर बच्चा यहाँ से निकल के यहीं रोजगार क्रिएट भी कर सके, रोजगार पा भी सके और दे भी सके। अगर हमारी शिक्षा ने उत्तराखंड के बच्चों को इस लायक बना दिया कि वो उत्तराखंड के ही, उत्तराखंड में यहाँ के स्थानीय संसाधनों को, पर्यावरण को ध्यान में रखते हुए, यहाँ की नीड्स को ध्यान में रखते हुए चार और लोगों को रोजगार देंगे, तो फिर दूसरे राज्यों से लोग रोजगार करने आएंगे यहाँ पे। फिर यहाँ से रोजगार, यहाँ रोजगार करने वालों की जरूरत पड़ेगी, ना कि रोजगार के लिए भेजने वालों की। और ये संभव है, आज असंभव बात नहीं है। आज दुनिया के जिन, मतलब ये बात मैं मूलतः देश भर के लिए कहता हूं, पर यहाँ के लिए भी कह सकता हूं कि हम सपना तो देखें एक बार इस बात का। आज हमारे हिंदुस्तान में जिस तरह से बैठ के परिवारों में लोग सपने देखते हैं, मुझे थोड़ा सा जुगाड़ लग जाए ना, मैं अपने बच्चे को पढ़ाने के लिए इंग्लैंड भेजूंगा, अमेरिका भेजूंगा या जापान भेजूंगा। ये सपना तो देखिए कि किसी दिन जापान में बैठा हुआ कोई परिवार बात करे कि मेरा थोड़ा सा जुगाड़ लग जाए तो उत्तराखंड में एक शानदार यूनिवर्सिटी है, मैं अपने बच्चे को पढ़ने के लिए वहां भेजूंगा। ये सपना देखेंगे तो फिर इसको इस राजनीति से लिंक कर पाएंगे कि इसका सच होना राजनीति पर निर्भर है। और जब राजनीति की तरफ देखेंगे तो फिर अपने आप बटन वहां दबेगा जहां से ये सपने को पूरा करने की राजनीति आती है।
सर एक आखिरी प्रश्न।
Thank you.
श्वेता जी, श्वेता जी सवाल पूछ सकती हैं हम अपना।
थोड़ा सा इधर हो जाएंगे आप?
गुड इवनिंग सर।
हाँ, मैं देख नहीं पा रहा था। हाँ जी, मैं अब देख पा रहा हूँ।
हाँ जी, हाँ जी।
Thank you Shweta.
Good evening. पहले तो मैं आपका बहुत वार्म वेलकम करना चाहूँगी in the state of Uttarakhand.
Good evening Shweta ji.
मेरा क्वेश्चन ये है, जैसे कि हम सब जानते हैं दिल्ली और उत्तराखंड की भौगोलिक स्थिति बहुत अलग-अलग है, तो उत्तराखंड में कुछ रिमोट एरियाज ऐसे हैं जहां बहुत डिस्टेंस की वजह से विकास नहीं हो पाया, तो आम आदमी पार्टी का क्या मॉडल रहेगा उन रिमोट एरियाज में विकास के लिए जो कि इस विकास से वंचित रह गई because of the distance? Thank you.
Thank you Shweta ji. मैं पार्टली या शायद इनडायरेक्टली इस सवाल के जवाब को टच कर चुका हूं, लेकिन फिर भी आपसे ये कहना चाहूंगा कि रिमोट एरियाज के सॉल्यूशन रिमोट एरियाज के तरीके से निकलेंगे, अर्बन एरियाज के सॉल्यूशन अर्बन। आज आपकी बात से मैं बिल्कुल सहमत हूं, दिल्ली में जो सॉल्यूशंस काम करेगा किसी चीज के लिए वो उत्तराखंड के मैदान में नहीं करेगा, उत्तराखंड के मैदान में जो काम करेगा वो रिमोट में नहीं करेगा। हर एरिया का अपना एक सॉल्यूशन है, वहां की नेचुरल रिसोर्सेज, वहाँ की मैन पावर, वहाँ की समाज, वहाँ की संस्कृति को देखते हुए। तो अगर हम समाज संस्कृति को देखते हुए सॉल्यूशन लेके आएँगे तो वहीं से निकल आएगा। और इसके मॉडल उपलब्ध हैं। कोई मतलब दुनिया में, दुनिया भर में बहुत काम हुआ है। आज जिन देशों की तरफ में हम देखते हैं कि हमारे देश में ऐसा क्यों नहीं हो रहा, जैसा मैंने कुछ देशों का उदाहरण, वो इसलिए क्योंकि उन्होंने अपनी एजुकेशन पे अच्छा काम कर लिया, उन्होंने अपनी गवर्नेंस पे अच्छा काम कर लिया। इसलिए बार बार ये कहूँगा कि एक बार केजरीवाल जी को मौका तो देके देखिए, केजरीवाल जी के मॉडल को मौका तो देके देखिए। जिस दिन अरविंद केजरीवाल जी का जो दिल्ली में मॉडल लागू हुआ है वो यहाँ उत्तराखंड में लागू होगा, आपको इन सवालों के प्रमाण मिलने लगेंगे यहाँ पे।
चलिए मनीष जी, बहुत बहुत धन्यवाद, आपने संवाद के जरिए लोगों के जो प्रश्न थे उनको उत्तर दिए और पहली बार आप उत्तराखंड आए, इतना प्यार आपको मिला, आगे भी आप उत्तराखंड आएंगे ऐसी हम कामना करते हैं।
Thank you, thank you Kailash ji, thank you very much for this, thank you.
बहुत बहुत धन्यवाद।
प्रैस कानफरेंस में करेंगे अभी।